नमस्कार दोस्तों, आज हम पढ़ेंगे एक महत्वपूर्ण टॉपिक के बारे में पढ़ेंगे, fundamental rights, मौलिक अधिकार। तो ये हमारे जीवन में प्रत्येक व्यक्ति के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि ये हमारे fundamental rights को तय करते हैं। तो हमारे कौन-कौन से fundamental rights होते हैं और ये भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में दिए गए हैं, आज हम इसके बारे में पढ़ेंगे। तो सबसे पहला हमारा मौलिक अधिकार क्या है? समता या समानता का अधिकार। समता या समानता का अधिकार जो कि अनुच्छेद 14 से 18 तक दिया गया है, बहुत महत्वपूर्ण है ये। समता का अधिकार या समानता का अधिकार अनुच्छेद 14 से 18 तक। सेकेंड, स्वतंत्रता का अधिकार। स्वतंत्रता का अधिकार अनुच्छेद 19 से 22 तक। स्वतंत्रता का अधिकार अनुच्छेद 19 से 22 तक। थर्ड, शोषण के विरुद्ध अधिकार। शोषण के विरुद्ध अधिकार अनुच्छेद 23 से 24 तक। शोषण के विरुद्ध अधिकार अनुच्छेद 23 से 24 तक। फोर्थ, धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार। धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार अनुच्छेद 25 से 28 तक। उसके बाद फिफ्थ, संस्कृत और शिक्षा संबंधी अधिकार अनुच्छेद 29 से 30 तक। और उसके बाद लास्ट में सिक्स, संवैधानिक उपचारों का अधिकार। संवैधानिक उपचारों का अधिकार अनुच्छेद 32। तो ये बहुत महत्वपूर्ण है। नंबर एक, समानता का अधिकार, सेकंड स्वतंत्रता का अधिकार, शोषण के विरुद्ध अधिकार, धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार, संस्कृत और शिक्षा संबंधी अधिकार, संवैधानिक उपचारों का अधिकार। तो आइए सब एक एक करके हम देखते हैं। पहला है समता या समानता का अधिकार, जो कि अनुच्छेद 14 से 18 तक है। तो अनुच्छेद 14 में क्या दिया गया है? विधि के समक्ष समता। इसका अर्थ यह है कि राज्य सभी व्यक्तियों के लिए एक समान कानून बनाएगा तथा उन पर एक समान लागू करेगा। 14 क्या कहता है? विधि के समक्ष समता। उसके बाद अनुच्छेद 15, धर्म, नस्ल, जाति, लिंग या जन्म स्थान के आधार पर भेदभाव का निषेध। तो राज्य के द्वारा, राज्य के द्वारा धर्म, मूल वंश, जाति, लिंग एवं जन्म स्थान आदि के आधार पर नागरिकों के प्रति जीवन के किसी भी क्षेत्र में भेदभाव नहीं किया जाएगा। उसके बाद है अनुच्छेद 16, लोक नियोजन के विषय में अवसर की समता। राज्य के अधीन किसी पद पर नियोजन या नियुक्ति से संबंधित विषयों में सभी नागरिकों के लिए अवसर की समानता होगी। अपवाद, इसके एक कुछ एक्सेप्शन भी हैं अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति एवं पिछड़ा वर्ग के लिए जो रिजर्वेशन की व्यवस्था है।
उसके बाद अनुच्छेद सत्रह, अस्पृश्यता का अंत, अनटचेबिलिटी, अनुच्छेद सेवनटीन में दिया गया है। अस्पृश्यता के उन्मूलन के लिए इसे दंडनीय अपराध घोषित किया गया है, अनुच्छेद सत्रह में है। अनुच्छेद अट्ठारह, उपाधियों का अंत, सेना या विदा विदा संबंधी संबंधी सम्मान के सिवाय अन्य कोई भी उपाधि राज्य द्वारा प्रदान नहीं की जाएगी। भारत का कोई नागरिक किसी अन्य देश से बिना राष्ट्रपति के आज्ञा के कोई उपाधि स्वीकार नहीं कर सकता है। ये देखो नोट दिया हुआ है, भारत सरकार द्वारा भारत रत्न, पद्म भूषण, पद्म पद्म विभूषण, पद्म भूषण, पद्मश्री एवं सेना द्वारा परमवीर चक्र, महावीर चक्र, वीर चक्र आदि पुरस्कार अनुच्छेद 18 के तहत ही दिए जाते हैं। उसके बाद है सेकंड में स्वतंत्रता का अधिकार देखते हैं। अभी हमने समता या समानता का अधिकार पढ़ा, अब स्वतंत्रता का अधिकार, ये बहुत महत्वपूर्ण है स्वतंत्रता का अधिकार। तो अनुच्छेद 19 में दिया गया है स्वतंत्रता का अधिकार। तो मूल संविधान में सात तरह के संविधान स्वतंत्रता का उल्लेख था, अब सिर्फ छः हैं, एक हटा दिया गया है, कौन सा? संपत्ति का अधिकार को। अनुच्छेद 19 एफ को संपत्ति का अधिकार हटा दिया गया है, जिसे चौवालीसवां संविधान संशोधन जब उन्नीस सौ अठहत्तर को हुआ था तो उसे हटा दिया गया है। संपत्ति के अधिकार को अब आ, मूल आ, स्वतंत्रता के अधिकार से हटा दिया गया है। तो छह तरह के स्वतंत्रता का अधिकार है, जैसे अनुच्छेद 19 ए में दिया है बोलने का अधिकार। कहने का मतलब हमें बोलने का अधिकार है, बोलने से कोई हमें रोक नहीं सकता है। अनुच्छेद 19 बी शांतिपूर्वक बिना हथियार के एकत्रित होने और सभा करने का करने की स्वतंत्रता, मतलब हमें असेंबली बनाने की स्वतंत्रता है। अनुच्छेद 19 सी में दिया गया है संघ बनाने की स्वतंत्रता, संघ बनाने की स्वतंत्रता। अनुच्छेद 19 डी में, 19 डी में दिया है देश के किसी भी क्षेत्र में आवागमन आवागमन की स्वतंत्रता, हम देश में कहीं भी आ जा सकते हैं। 19 ई में दिया गया है, 19 ई में देश के किसी भी क्षेत्र में निवास करने और बसने की स्वतंत्रता अपवाद, ये हटा दिया गया है। अब तो जम्मू कश्मीर से 370 हटा लिया गया है, इसलिए ये नहीं रहेगा। अब कहीं भी आप निवास बना सकते हैं, जम्मू कश्मीर में भी बना सकते हैं। 19 जी में क्या दिया है, कोई भी कोई भी व्यापार एवं जीविका चलाने की स्वतंत्रता, हमें बिजनेस करने की स्वतंत्रता है, अपना व्यापार चलाने की स्वतंत्रता है। और प्रेस की स्वतंत्रता का वर्णन 19 ए में, ये बहुत महत्वपूर्ण लिखा हुआ है कि प्रेस की जो स्वतंत्रता का वर्णन होता है वो 19 ए में, बोलने के स्वतंत्रता में प्रेस की स्वतंत्रता भी आती है।
उसके बाद अनुच्छेद ट्वेंटी देखते हैं, अपराधों के लिए दोष सिद्ध के संबंध में संरक्षण। इसके साथ तीन प्रकार की स्वतंत्रता है। किसी भी व्यक्ति को एक अपराध में सिर्फ एक बार सज़ा मिलेगी। जैसे कोई व्यक्ति कोई अपराध करता है तो अगर एक बार सज़ा मिल गई है तो उसी अपराध के लिए उसे दोबारा सज़ा नहीं मिलेगी। ये उसका fundamental rights है। ये बहुत, ये अनुच्छेद बहुत इंपॉर्टेंट है। सेकेंड, अपराध करने के समय जो कानून है उसी के तहत सज़ा मिलेगी, ना कि पहले या बाद में बनने वाले कानून के तहत। कहने का मतलब जब कोई कानून, जब कोई अपराध हुआ है तो उस समय जो कानून है उसी के अनुसार ही उसे सज़ा मिलेगी। बाद में अगर कानून बन जाता है तो उसके अनुसार नहीं। तो जो जिस समय उस किसी व्यक्ति ने अपराध किया हो तो उस समय जो कानून है उसी कानून के अनुसार ही उसे उतनी ही सज़ा मिलेगी। थर्ड, किसी भी व्यक्ति के स्वयं के विरुद्ध न्यायालय में गवाही देने के लिए बाध्य नहीं किया जा सकता। कि जैसे मान लीजिए कोई व्यक्ति कोई अपराध किया है तो उसे न्यायालय में ज़बरदस्ती नहीं कहा जा सकता है कि तुम गवाही दो कि तुम्ही ने यह अपराध किया है। तो ये तीनों बहुत महत्वपूर्ण हैं अपराध के, अपराधों के लिए दोष सिद्ध के संबंध में संरक्षण। तो वन टू थ्री ये तीनों बहुत महत्वपूर्ण हैं। उसके बाद अनुच्छेद 21 में दिया है प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता का संरक्षण। किसी भी व्यक्ति को विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया के अतिरिक्त उसके जीवन और वैयक्तिक स्वतंत्रता के अधिकार से वंचित नहीं किया जा सकता। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता का संरक्षण। तो किसी भी व्यक्ति को विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया के अतिरिक्त उसके जीवन और वैयक्तिक स्वतंत्रता के अधिकार से वंचित नहीं किया जा सकता। अनुच्छेद 21 के तहत प्रत्येक सरकार का दायित्व है कि वह अपने नागरिकों को स्वस्थ एवं स्वच्छ पर्यावरण उपलब्ध कराए। इसके लिए भारत सरकार ने संसद से राष्ट्रीय हरित न्यायाधिकरण अधिनियम 2010 पारित कराया। अक्टूबर 2010 में राष्ट्रीय न्यायाधिकरण की स्थापना की। राष्ट्रीय हरित न्यायाधिकरण की मुख्य पीठ नई दिल्ली में है, जबकि चार अन्य पीठें भोपाल, पुणे, कोलकाता और चेन्नई में है। राष्ट्रीय हरित न्यायाधिकरण देश में पर्यावरण से संबद्ध मामलों के लिए उत्तरदायित्व है। उसके बाद अनुच्छेद 21 ए देखिए का राज्य 6 से 14 वर्ष की आयु के समस्त बच्चों को ऐसे ढंग से जैसा राज्य विधि द्वारा अवधारित करे निःशुल्क तथा अनिवार्य शिक्षा उपलब्ध कराएगा। एटी सिक्सवां संविधान संशोधन 2002 में हुआ था, जिसमें अनुच्छेद 21 ए जोड़ा गया था, जिसमें 6 से 14 साल तक के बच्चों को निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा उपलब्ध कराया जाएगा। अनुच्छेद 22 देखिए, कुछ दशाओं में गिरफ्तार और निरोध में संरक्षण। अगर किसी भी व्यक्ति को मनमाने ढंग से हिरासत में ले लिया गया है तो उसे तीन प्रकार की स्वतंत्रता प्रदान की जाएगी।
जैसे हिरासत में लेने का कारण बताना होगा। ये देखिए, ये सब fundamental rights हैं। 24 घंटे के अंदर आने जाने समय छोड़कर उसे दंडाधिकारी के समक्ष पेश किया जाएगा। थर्ड, उसे अपने पसंद के वकील से सलाह लेने का अधिकार होगा। तो ये उसके fundamental rights होते हैं जो व्यक्ति गिरफ्तार किया जाता है। इसके बाद देखते हैं शोषण के विरुद्ध अधिकार। तो अनुच्छेद 23 में दिया है मानव के दुर्व्यापार और बलात् श्रम का प्रतिषेध। इसके द्वारा किसी व्यक्ति को खरीद, बिक्री, बेगारी तथा उसी प्रकार का अन्य जबरदस्ती लिया हुआ श्रम निषेध ठहराया गया है। इसका उल्लंघन विधि द्वारा दंडनीय अपराध है। जरूरत पड़ने पर राष्ट्रीय सेवा करने के लिए बाध्य किया। जैसे किसी व्यक्ति से जबरदस्ती कोई काम नहीं करवाया जा सकता, बेगारी नहीं करवाई जा सकती, लेकिन अगर राष्ट्र की सेवा में जरूरत पड़े तो जबरदस्ती बाध्य किया जा सकता है किसी भी व्यक्ति को। अनुच्छेद 24 में क्या दिया है? बालकों के नियोजन का प्रतिषेध। चौदह वर्ष से कम आयु वाले किसी बच्चे को कारखानों, खानों तथा अन्य किसी जोखिम भरे काम पर नियुक्त नहीं किया जा सकता है। उसके बाद फोर्थ देख लेते हैं, धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार। तो अनुच्छेद 25 में दिया है अंतःकरण की और धर्म के अबाध रूप से मानने, आचरण और प्रचार करने की स्वतंत्रता। कोई भी व्यक्ति किसी भी धर्म को मान सकता है और उसका प्रचार प्रसार कर सकता है। अनुच्छेद 26 में देखिए धार्मिक कार्यों के प्रबंध की स्वतंत्रता। व्यक्ति को अपने धर्म के लिए संस्थाओं की स्थापना व पोषण करने, विधि सम्मत संपत्ति के अर्जन, स्वामित्व व प्रशासन का अधिकार है। अनुच्छेद 27 में देखिए राज्य किसी भी व्यक्ति को ऐसे कर देने के लिए बाध्य नहीं कर सकता जिसकी आय किसी विशेष धर्म अथवा धार्मिक संप्रदाय की उन्नति एवं पोषण में व्यय करने के लिए विशेष रूप से निश्चित कर दी गई हो। तो धार्मिक कर नहीं लगाया जा सकता है। अनुच्छेद 28 में राज्य विधि से पूर्णतः पोषित किसी शिक्षा संस्था में कोई धार्मिक शिक्षा नहीं दी जा जाएगी। ऐसे शिक्षण संस्थान अपने विद्यार्थियों को किसी धार्मिक अनुष्ठान में भाग लेने या किसी धर्मोपदेश को बलात् सुनने हेतु बाध्य नहीं कर सकते। उसके बाद फिफ्थ देख लेते हैं संस्कृत एवं शिक्षा संबंधी अधिकार।
अनुच्छेद 29 में दिया गया है अल्पसंख्यक वर्ग के हितों का संरक्षण। कोई भी अल्पसंख्यक वर्ग अपनी भाषा, लिपि और संस्कृति को सुरक्षित रख सकता है। केवल भाषा, जाति, धर्म और संस्कृति के आधार पर उसे किसी भी सरकारी शैक्षिक संस्था में प्रवेश से नहीं रोका जाएगा। वर्तमान में छह समुदाय मुस्लिम, पारसी, ईसाई, सिख, बौद्ध और जैन को अल्पसंख्यक वर्ग का दर्जा दिया गया है। अल्पसंख्यक समुदाय के विकास हेतु समुचित आधार प्रदान करने के लिए 2005 में तत्कालीन केंद्र सरकार के द्वारा प्रधानमंत्री का पंद्रह सूत्रीय कार्यक्रम प्रारंभ किया गया। अनुच्छेद थर्टी में देखिए, शिक्षा संस्थाओं की स्थापना और प्रशासन करने का अल्पसंख्यक वर्ग का अधिकार। कोई भी अल्पसंख्यक वर्ग अपनी पसंद का शैक्षणिक संस्था चला सकता है और सरकार उसे अनुदान देने के किसी भी तरह के भेदभाव नहीं करेगी। उसके बाद सिक्स है संवैधानिक उपचारों का अधिकार। तो अनुच्छेद बत्तीस में दिया गया है संवैधानिक उपचारों का अधिकार को डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने संविधान की आत्मा कहा है। तो अनुच्छेद बत्तीस को देख लेते हैं थोड़ा। इसके अंतर्गत मौलिक अधिकारों को परिवर्तित कराने के लिए समुचित कार्यवाही द्वारा उच्चतम न्यायालय में आवेदन करने का अधिकार है। इस संदर्भ में सर्वोच्च न्यायालय को पाँच तरह की रिट निकालने का शक्ति प्रदान है। बंदी प्रतिरक्षीकरण और परमादेश, प्रतिषेध लेख और उत्प्रेषण और फिफ्थ है अधिकार प्रेक्षा लेख। इन सब के बारे में हम अगली वीडियो में पढ़ेंगे। धन्यवाद।